Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली। फाइनली दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप यूज करते हैं सैमसंग गैलेक्सी m14 का फ़ोन और आप अपने फ़ोन को रीसेट करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूं सही तरीका क्या है अपने फ़ोन को रीसेट करने का। सबसे पहले आप सेटिंग ओपन करेंगे। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पर मिलेगा। आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे आपके स्क्रीन पे नीचे की साइड सबसे देखेंगे अबाउट फ़ोन का है, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे नीचे आपको रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है, या आप अपनी सेटिंग में रीसेट सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे तीन प्रकार के चार प्रकार के रीसेट हैं, जैसे कि रीसेट ऑल सेटिंग। अगर दोस्तों आपके फ़ोन के सेटिंग में कोई प्रॉब्लम है, आप उसको सही नहीं कर पा रहे हैं, तो सिर्फ आपको रीसेट ऑल सेटिंग ही करना चाहिए। यहाँ पे रीसेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे, स्क्रीन पासवर्ड मांगेगा, स्क्रीन पासवर्ड इंटर करेंगे, आपकी सारी सेटिंग जो है रीसेट हो जाएगी। इसके बाद है रीसेट नेटवर्क सेटिंग। जब आप इस पर क्लिक करते हैं, अगर आपके नेटवर्क प्रॉब्लम है, फ़ोन में फोर जी नहीं चल रहा है, जो भी आप फाइव जी नहीं चल रहा है, यानी इंटरनेट कनेक्शन से प्रॉब्लम है, नेटवर्क से प्रॉब्लम है, तो आपको हमेशा जो है रीसेट नेटवर्क सेटिंग ही करना चाहिए। इसके बाद है रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपके फ़ोन के फीचर में होता है एक्सेसिबिलिटी एक ऑप्शन जो जिसमें जो काफ़ी स्मार्ट फीचर होते हैं। अगर आपको वहाँ से कोई प्रॉब्लम है तो आपको हमेशा रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग करना चाहिए। इसके बाद जो मेन रीसेट है factory data reset. अगर दोस्तों आप factory data reset पर क्लिक करते हो, factory data reset पर क्लिक करने के बाद आप अपना स्क्रीन पासवर्ड एंटर करेंगे, इसके बाद पूरा फ़ोन आपका रीसेट हो जाएगा।